ये दोस्टों नमस्कार एक बार आप सब का फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आप सबके अपने यूट्योब शेनल डियर गुरू जी पर और जैसा कि आप सबको होता है कि पर डे यहाँ पर नो बजे में आप सबके लिए हिंदी का टेस्ट लेकर के आता हूं और आज एक ब करवाया था अगर आपने उसको नहीं देखा तो उसको भी जा करके जरू देखेगा तो काफी साय लोग यहाँ पर दियर दे जोना स्टार्ट हो गए हैं सब लोग वीडियो को सेयर कर दे अगर नोटिफिकेशन नहीं गया है सबके पास आपको पता है बहुत ज्यादा खरा नहीं है सबी लोग जवाब दीजेगा बहुत ही चोटा से कोशन है और यहां पर उताना है कौन सी जो संग्या है वह बहुबचन में नहीं है चलिए तो यहां पर जवाब देखे सबके आना शुरू हो गया तो यहां पर देखे जीव जो है आपका बहुबचन हो जाएगा गोंगे आपका बहुबचन हो जाएगा लेकिन यहां पर देखे कच्छुवे कच्छुवा और कच्छुवे एक ही चीज़ होता है यह संग्या जो है आपका बहुबचन में नहीं है तो आपसे नमबर जो इसका सी है वह यहां पर करेक्ट है तो जितने भी लोग यहां पर अध्यापक उन्हें देखते हैं यह कैसा वाकिया आपको यह बताना है देखते हैं कितने लोग यहाँ पर सही जवाब देते हैं जवाब देखें यहाँ पर आना शुरू हो गया है तो यहाँ पर देखा जाए तो यह एक संज्वत वाकिया है कैसा वाकिया सर संज्वत वाकिय है तो option number जो इसका भी है वो यहां पर correct हो जाएगा और क्योंकि यहां पर जो और सब्द है वो आया हुआ है तो जितने भी लोग भी जवाब दे रहे से वो लोग यहां पर correct है बढ़ेंगे question number 158 की ओर तो आपसे यहां पर देखे कहरा है तो याद रखिएगा दोस्तों सब्दांस और सब्दों के मेल से जो रशना होती है वो आपकी योगिक सब्द कहलाती है क्या कहलाती है योगिक सब्द तो जितने भी जवाब दे रहें बी वो लोग यहां पर correct है योगिक सब्दों की रशना होती हो दो दो प्रकार से होती है सब्दांस के सब्दों के मेल से और सब्दों के बेसिकली मेल से तो उसका भी है वह यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा चलिए आते हैं कुश्चन नमबर आपके 169 पर तो आपसे यहांपर पर कह रहा है कि एया प्रत्य से बना सुध सब्द क्या है बताएए सर थोड़ा सम्मोटा होगे इसको छोड़ा कर लेंगे अप्र जवाब दीजिए यहांपर बिल्कुल सुरूवरत नमबर सी वो लोग यहांपर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे D.B.A. clear sir लोटा से लुटिया बनता है बहुत सारे से या प्रत्य से बने हुई जो है सब्द हैं अगला कोशन ध्यान से देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कह रहा है सर आपका भारतिय सब्द का भोबचन क्या होता है जो भारतिय है उसका वह-बचन क्या होगा भारतियों भारती भारतीयों या उप्यूग मेंसे कोई नीई सबी लोग जवाब दी जवाब यहां पर देखे दिरे दिराना शुरू हो गया है तो भार्ती क्वह जिसमें पर बड़ी मात्रती लगा होता तो यहां पर आपसन जो इसका a है वो यहाँ पर बिल्कुल correct हो आएगा, तो जितने भी साथ ही जवाब दे रहे हैं आपसर नमबर A, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल correct हैं, चलिए सर आते हैं, अगले question की और, अगले question ध्याँ से देखें, यहाँ पर क्या कह रहा है, कि कोई गाना गार रहा है, इस वाक्य में सर पर नाम पहचानना है आप सभी को, देखते हैं कि तो लोग यहाँ पर सही जवाब देते हैं, तो भाई, यहाँ पर लिखा है कोई, तो बिल्कुल सही बात है, सबका answer जो है, आना सुरुक हो गया है, अनिश्चे वाचक, यहाँ कोई जो है, वो निश्चित नहीं है, तो य आपके सामने options भी दिये गए है, बहुत ही repeated question है, तो इसका जवाब तो सबको पता ही पता होगा, तो जवाब देखे आना सुरु हो गया है, तो कामाईनी के अगर हम बात करते हैं, तो इसके जो रचैता है, वो जैसंकर प्रसाजी है, किसका भाई, यह किसकी रचना है, जैस पतवार b भी है, इन चारो सब्दों में से कान, कर्ड, सुरुती और स्रवडेंदरिये, इन चारों में ऐसा कौन सा अर्थ सब्द है, जिसका अर्थ पतवार भी होता है, सभी लोग जवाब दिए जवाब देखें, तो तो 63 का आना सुरु हो گए है, तो बिलकुल साही बात ह आप जवाब दीखें आपर आना शुरू हो गए तो क्रेक कैंसर क्या हो जाएगा सर किसी पर विजय प्राप्त करने की इछ रखने वाला होता है Jigosu, क्या होता है शर्眉, जीगी शु, तो यहाँ पर जीतने भी लोग जवाब दे रहे हैं, option number C काफ़ी लोग अलग-अलग जवाब दे रहे हैं, कुछ लोग A भी बोले हैं, बट यहाँ पर जेतने भी लोग जवाब दे यहां पर देखा जाए तो बिलकुल सभी ज्वाब आ रहा है। सबका चतुर क ouais विसेषता बता रहा रहा है। यह जुघ होजा आपका विसेषता हो जाएगा। तों जो इसका C है वो यहां पर बिलकुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं कोईशन नमब 166 पर तो आपसे कह रहा है कि हिंदी वर्ड माला में उसमें वेंजन कौन से हैं उसमें वेंजन मैं आपको कई बार बता चुका हूँ एक तो आपका हा होता है और आपके तीनों जो शाह होते हैं जवाब यहाँ पर पहले ही आना शुरू हो गया था और आई होप सबको पता भी रहा होगा तो बिल्कुल सही बात है तो जितने लोग जवाब दे रहे हैं उसमें वेंजन कहलाते हैं तो यहाँ पर option जिसका A है वो correct हो जाएगा अगला question दिया से देखें यहाँ पर कि कलेजे पर साप लोटना इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा सब लोग जवाब दीजिए sir कलेजे पर साप लोटना इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है जवाब देखें यहाँ पर आना शुरू हो गया है तो याद रखेंगा भई कलेजे पर साप लूटना इस मुहावरे के अर्स की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है एरसिया से जल लूटना तो जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं आपसर नमबर B वो लोग यहाँ पर बिल इसका जो करेट एंसर हो जाएगा आपका आपसर नमबर C जो आपका मैं सारी रात जागता रहा तो जितने भी लोग जवाब दे रहा है आपसर नमबर C वो यहाँ पर बिल्कुल करेट हो जाएंगे प्लेर एसर चलिए आते हैं कोईशन नमबर 179 पर तो आपसे कह रहा है कि सब्तरसी में समास कौन सा है सब्तरसी में कौन सा समास है सभी लोग जो दीजिए तो बिल्कुल सही बात यहाँ पर देखिए कोईशन देखते हैं सर आपको समुझ में आ जाएंगे क्योंकि जब पहला जो सब्द है पहला पर पर आगर वहाँका संख्या वाचिक विसेसर हो यहाँ पर कौन सा ऐसा सब्द है जो आग का प्रयावाचि सब्द नहीं है देखते हैं कितने लोग यहाँ पर जवाब देते हैं कौिशन नंबर देखे 170 में देखा जाया तो अनल पावक वियोम किर्सान JakåIR अगर झ्या पर देखाया जिया आपका अकास प्रयावचि नहीं होता है इसलिए यहाँ पर ऑप्सफव इसका ओप्षी है वह यहां पर बिलकुल करेक्ट होजाएगा आते हैं कौशन 171 पर तो किसमे प्रेड़ार्थक किरीया का प्रयोग नहीं है एक स्विकत्ता नंबर कोशन कह रहा है कि निमलिखित वाक्यों मेंसे किसमे प्रेड़्थक किरीया का प्रयोग नहीं है बताईए सर, जब आप देखें आपर एक स्विकत्तर का दीजे बहुत ही प्यारा कोशन है, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो पिता उसे पढ़ाते हैं, देखें, भाई प्रेडार्सक किरिया क्या होता है, जिसमें प्रेडा पढ़ाते हैं, यानि कि यहाँ प्रेडार्सक किरिया है, बट यहाँ पर B में ऐसा कुछ नहीं है, तो जितने भी जवाब दे रहे हैं, अगला कोशन करा भाई, उच्छेष्ट में इसका सुद्ध संदी विच्छेट क्या होगा, बताईए, संदी विच्छेट सबको पतावना चाहिए, एक से दो कोशन जरूर आता है, प्लस सिष्ट ये मिलके होता है, आपका उच्छेष्ट, और यहाँ पर संदी की बात करते हैं, तो आपका हालन्त लग गया, तो हमेशा क्या होता है, आपका विच्छेट संदी होगा, आते हैं क्वेश्ट नमबर 73 पर, तो आपसे कह रहा है कि अधो लिखित में सुद्ध सुद्ध वरतनी वाला सब्द कौन सा है, इन चारों सुनों में से सुद्ध वरतनी कौन सा है, रचाईता, अनुग्रिहत, अहार और स्रिष्टा, जवाब देखिए, यहाँ पर आना सुरू हो गया है, तो रचाईता देखा जाए, तो बिलकुल सही बात है, तो जितने भी कौनinkा जाई套्रिहत में, गरा जो है, यह गराभ पे यह वाला लगता है, यह गलत है, से रिष्टा के अगर हम बात करते हैं, तो सिरिष्टा में जो यह यह लगा है, इसमें थोड़ा सा दोनों में देखिए, यहाँ पर यह सिरिष्टा लगेगा, इसके लिख़ुए यहा सा question है देखके जवाब आप लोग दे पा रहे होंगे कि जो राम लच्छमर्ड है यह आपका विसेशर नहीं विसेश से है या संग्या है तो option जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे तो यहाँ पर जितने भी जवाब देने वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं आते हैं question हाथ जो है आपका एक तदभो सब्द है clear असर चलिए आते हैं अगले question की तरफ तो अगला question देखिए हैं आपर क्या गह रहा है कि प्रतिकूल का विलोम सब्द क्या हो जाएगा सब्सक्राइब जवाब दीजिए का प्रतिकूल का विलोम सब्सक्राइब क्या हो जाएगा द हो जाएंगे चलिए आते हैं अगले question पर तो अगला question आपका देखिए हां पर क्या कह रहा है कि एफी डेविड का अनुबाद क्या होगा एफी डेविड का हिंदी अनुबाद क्या होगा अब बताएगे तो जवाब यहां पर आना शुरू हो गया है तो बिल्कुल सही बात से सपत पत्र तो जितने भी जवाब दे रहें आपसर नंबर यहां पर करेक्ट हो जाएंगे प्रस्ताओ यानि की रिश औरूशन होता है एडजेस्मेंट आपका समायोजन होता है और वीवरड मतलब होता आपका डेस्क्रिप्शन क्लियर है वीवरड यहां पर नीचे जो अध्यु आपको पीडियाफ का लिंक मिल जाएगा आएंगे Qन नाम आम खरता है इसमें वाच्चे का कौन सा रूप है तो जवाब देखे आना शुरू होगा esté करता की प्रदांता है तो यहां पर क्रित वाच्छी हो जाएगा तो यह तो नॉर्मल सा कोईशन था 189 गह रहा है कि निम्लिखित में से किस वाक्य में भविष्यकाल है तो यह भी आपका बहुत ही आसान कोईशन था देखे कुछ कोईशन आपके यहां पर आसान दे दिये हैं बट यहां पर एक चीद ध्यान रखिएगा कि आपका उप्सन जिसका ए है म आते हैं अंगले कोईशन पर तो यहां पर 180 नंबर कोईशन में कह रहा है कि कनक मतलब धतूरा और कनक मतलब क्या हो सकता है मतलब एक सब्स दिया गया है उसका दूसरा आर्थ बताना है तो एक कनक का मतलब होता है धतूरा तो एक कनक का मतलब और क्या होता है तो कनक कनक ते स से आधी व्याधी सब्द युगमे में जो आधी है उसका आर्थ किया है मतide is temos current मांसिक पीड़ा को आधी और सारी पीड़ा को भियाधी बोल रहाता है तो भियाध आधी गवन तक क्या हो जाएगा मांसिक वीड़ा तो यहाँ पर option जो इसका A है वो यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा चलिए आते हैं question number 182 पर तो आप से कहरा है कि सेवा सदन किसकी रचना है जो सेवा सदन है वो बताईए किसकी रचना है जवाब दीजए सबी लोग जवाब देखें आपर आना सुरू हो गया है तो अगर हम बात करते हैं सेवा सदन के बारे में तो बिल्कुल सही बात है सर गोदान गवन सेवा सदन ये सारी मुंसी प्रेम चंद्र जी के उपन्यास है तो यहाँ पर उप्सन जो इसका सी है प्रेम चंद्र वो यहाँ पर बिल्कुल करेट हो जाएगा चलिए आते हैं 183 पर तो आप से कहरा है कि हिंदी के सब्दों का लिंग निर्धार किसके आधार पर होता है हिंदी के सब्दों का लिंग निर्धार जो होता है वो किसके आधार पर होता है चलिए जवाब दीजे सबी लोग और जवाब देखिए यहाँ पर आना सुरू हो गया है तो अगर हम बात करते हैं हिंदी के सब्दों का जो लिंग निधार है वो प्रमु खुरूप से संग्या के आधार पर होता है संग्या को देख करके हम बताते हैं क्यों क्या है राम है तो पूरुस लिंग और कोई है तो इसलिंग ऐसे हम लोग संग्या का निधार करते हैं चली आते हैं कोईशन 1934 पर तो आपसे कहा रहा है कि आधिकाल के लिए वीर गाथा काल नाम किसने प्रस्तावित किया था जवाब दीजिए सभी लोग और जवाब देखें, यहां पर आना सुरू हो गया सभी का, तो याद रखेगा आदिकाल के लिए वीर गाथा काल जो नाम है इसको डॉक्टर राम चंदर बीर गाथा काल आचार हार राम चंदर सुखलने किया था और डॉक्टर राम कुमार बर्मा जो है यहां पर उन्होंने चारड काल या संधिकाल यह दिया था तो यहां पर लेकिन आधिकाल की वीरगाता काल दिया गया तो यहां पर आचार राम चंदर सुकल होगा तो जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं उपसा नमबर सी व जवाब देखें आपर आना सुरू हो गया है तो अगर हम बात करते हैं पेड़ से बंदर कुदा तो यहां पर इसका जो करेक्ट एंसर हो जाएगा आपका अलग हो रहा है ना अपादान का रख हो जाएगा तो जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं आपसर नमबर ए वो लोग जवाब का 186 कहा रहा है अधर डा इसका उचार सन क्या होता है जवाब देखें आना सुरू हो गया है तो बैसिकली टावर्ग का है और टावर्ग जो होता हो मूरधन्य वाले होते हैं तो यहां पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं आपसर नमबर सी वो लोग यहां पर तो यहां पर अगर हम हिंदी भासा में बोलियों की बात करते हैं तो हिंदी भासा में याद रखेगा मैं आपको एक जैक्ट आज बता रहा हूं इसको हमें से याद रखेगा जो आयोग भी मानता है 18 बोलिया है और इनको पांच उप भासाओं में बाटा गया है पश्मी हि ररस्थाने में मेवाती मारवड़ी ऐसे होती है तो अगर मुख्य रूप से पूछा जाए तो आपकी टोटल बोलियां आपके ठारा है इनको पांच अलग-अलग भासाओं में बाटा गया है तो यह दो चीज़ा आत रखेगा तो यहां पर ऑप्सन जो इसका सी है ठारा व याद रखेगा सबको पता होगा कि दो प्रकार की होती हैं आपकी स्वर और व्यंजन तो यहां पर ऑप्सन जो इसका ए है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर एसर चलिए आते हैं कोईस्टन नम्र 189 की तरफ तो आप से कह रहा है कि जिस सूचना को राज-पत्रों म प्रकासित कराया जाता है उसे क्या कहा जाता है चलिए 189 का जवाब देखिए आपर आना सुरू हो गया है तो याद रखिएगा जिस सूचना को राज-पत्रों में प्रकासित कराया जाता है उसे अधिस सूचना कहा जाता है क्या कहा जाता है सर अधिस सूचना तो यहां प आठवी अनसूची में नहीं है बदाईए कौन सी भासा भारतिय संधान की आठवी अनसूची में नहीं है तो यहाँ पर याद रखेगा जो भारतिय संधान की जो यहाँ पर देखा जा तो आठवी अनसूची में टोटल बाइस भासाएं हैं जिसमें से आपका जो हिंदी है स होशपुरी है वो बिसीकली आपका नहीं है तो ऑप्सन जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्लियर है सर चलिए आते हैं एकले कोशन पर तो एकला कोशन कर रहा है कि प्रेम चंडर को कौन सव पन्यास अधूरा है बताईए प्रेम चंडरी जी का ऐसा कौन सव पन्यास है जो आपका अधूरा है सभी लोग जवाब दीजिए कोशन नंबर 191 गा तो यहाँ पर देखते हैं कितने जवाबी चुका हूं और जवाब आना शुरू हो गया है तो जितने भी लोग जवाब देरें ऑप्सмен नंबर b मंगल वो यहाँ पर बिलकुल करेक्ट हो जाएंगे तो मंगल सूतर जो है वो यहाँ पर बिलकुल करेक्ट अस पर आते हैं 102 buildings पर तो अनुस और च्या है तो यहां पर जितने भी लोग जवाब दे रहें आपसर नंबर C वो लोग यहां पर बिलकुल correct है clear दोस्तो चलिए आते हैं question number 193 पर तो कौन सा जो सब्द है वो आपका देशज सब्द है आपको यह बताना है यहां पर कौन सा जो सब्द है आपका देशज सब्द है 193 जवाब देखें आपर आना सुरू हो गया है तो 193 की अगर हम बात करते हैं तो यहां पर देखें जो काम है काम जो है आपका वो एक तदभो सब्द है तो यहां पर देशज पूछा गया है तो देशज की अगर हम बात करते हैं यहां पर हो जाएगा आपका कमर तो आपका फार्सी घागा CT हो जाएगं आते हैं को यहां नम्र 1194 पर तो क्या रहा है कि पच्च्च के आधार पर की किरिया की कितने प्रकार हैं पच्छ के आधार पर किरिया के कितने प्रकार हैं बताएं अब्र आपका जूभी है क्वेशन 294 का जवाब आना शुरू हो गया है तो अभी कल बताया था दो प्रकार होते हैं पूड़ पच्छ और पूड़ पच्छ तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं आपसर नमबर A वो लोग यहाँ पर बिलकुल करेक्ट है चलिए सर आते हैं अगले कोशन की तरफ तो अगला कोशन देखें आपर क्या कह रहा है कि भई हिंदी व्याकरण में सरवा अधिक रूप से प्रियोग होने वाला विराम जी ने कौन सा है सबसे जादा जो प्रियाम जीने प्रियोग होता है वो कौमा होता है कौन सा सर कौमा जिसको हम लोग बोलते हैं अलप विराम तो जितने भी लोग बोले हैं अलप विराम वो लोग यहाँ पर बिलकुल क्लियर है साथियो चेलिए आते हैं कोईशन नमबर 196 की तरफ तो आप से कह रहा है कि ही हार्डी वर्क्स ही हार्डे वर्क्स इसका हिंदियन बात क्या होगा हार्डे मतलब क्या होता यह जान लो हार्डे मतलब होता है बिसिकली ऐसे समय लोगे आपका एक फ्रेज है इसका मतलब होता है वह कामचोर है ही हार्डे वर्क्स इसका मतलब होता है वह कामचोर है क्लियर है ही हार्डे वर्क्स ऐसा मान सकते हो हार्डे अगर होता तो जाला अच्छ रहता है hardly works यानि कि वो बहुत मुस्किल से काम करता है यानि कि वो कामचोर है question number 197 कह रहा है कि उट के मुह में जीरा इसका हंदी अनवाद क्या होगा 197 का सभी लोग जवाब दीजे उट के मुह में जीरा इसका हंदी अनवाद क्या होगा बताईए जवाब देखिए आपर आना सुरू हो गया है तो इसका मतलब होता है a drop in a ocean यानि की option number जो इसका a है वो करफ्ट हो यानि कि समुदर में एक बूद पानी जो होता वही होता वो उट के मुह में जीरा तो option जिसका a है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए चलिए आते हैं question number 198 पर तो कह रहा है कि किरिया विसेशड के कितने भेद हैं बताईए सबी लोग किरिया विसेशड के कितने भेद हैं 198 का जवाब देखिए यहाँ पर आना सुरू हो गया है तो याद रखेगा किरिया विसेशड के टोटल दो भेद होते हैं रीति वाचक और परिमाण वाचक कितने होते हैं सर रीति वाचक परिमाण वाचक तो option जो इसका दो है यह है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जा ब pressmen ना हो पा रहा हूं थो तो निमलिखी सब्द होगा दो एंस नियान वे का क्रेक्ट एंसर क्या हो जाएक सर चलिए एक सदा कोईशन नमबर 200 का जवाब देखें आप पर आना शुरू हो गया है तो भाई सद्धा एक वचन में प्रियोग होने वह यहां पर हो जाएगा भीड तो भीड जो होता है सद्धियों एक वचन में ही प्रियोग होता है समझ में आगे दोस्तों तो दोस्तों अभी 9 बचकर 24 मिन करेंगा तो उसको देखना मत भूलिएगा तो सभी से कहीं जाएगा मत नोटिफिकेसन आए आपके पास या ना आए आपको साधे 9 बच पर आज आना है वी दो मिनिट बाद जैसे इस टेस्ट को में एक एंड कर रहा हूं इसके जेस्ट बाद आपको आना है यूपीजी के क का टेस्ट देने तो अभी लिए बाबाए टेक कियर जैहिन जैभात मिलते हैं सबसे दो मिनिट बाद